Alinma Pay में अपना अकाउंट कैसे बनाएं? Alinma Pay एक डिजिटल वॉलेट है, जैसे S T C pay, your pay, mobile pay, friendly pay. Alinma Pay से आप लोकल और इंटरनेशनल पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और Alinma Pay से आप कोई भी बिल पे कर सकते हैं, यानी आप किसी भी तरह की बिल पे कर सकते हैं। और आप Alinma Pay से लोकल किसी भी कंपनी के सिम कार्ड को रिचार्ज कर सकते हैं। Alinma Pay में अपना अकाउंट बनाने के लिए आपका ऑफशोर अकाउंट और नेशनल एड्रेस का बना होना ज़रूरी है। अगर आपका ऑफशोर अकाउंट और नेशनल एड्रेस नहीं बनाए तो आप कैसे बनाएं? आप बहुत आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से अपना ऑफशोर अकाउंट और नेशनल एड्रेस ऑनलाइन बना सकते हैं। अपना ऑफशोर अकाउंट और नेशनल एड्रेस ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बनाएं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। Alinma Pay में अपना अकाउंट कैसे बनाएं, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पर इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर या गैलरी या स्टोर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सर्च में आप लिखेंगे नफात ऐप है। लिखने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप इस नफात एप्लीकेशन को इसी तरह डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नीचे अलाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद वहील यूजिंग द ऐप पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इस सेटिंग का आइकन के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ से इंग्लिश के बाएं तरफ क्लिक करके आप इसको इंग्लिश में कर लेंगे। इसके बाद आप ऊपर यहाँ पर क्लिक करके वापस आएंगे। वापस आने के बाद नीचे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नेशनल आईडी में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद पासवर्ड में आप अपने ऑफशोर अकाउंट का पासवर्ड इंटर कर देंगे। पासवर्ड इंटर करने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके ऑफशोर अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने नफात का सिक्स डिजिट का यानी छः हिस्सों का यानी छः अंक का एक पिन बनाना होगा। आप अपने नफात का जिस नंबर का भी पिन बनाना चाहते हैं उस नंबर का पिन आप इंटर कर देंगे सिक्स डिजिट का यानी छः हिस्सों का यानी छः अंक का। और आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, अपने नफात का जिस नंबर का पिन आप बना रहे हैं उस नंबर को आप किसी पेपर पर लिख लेंगे, यही नंबर अभी आगे काम आएगा। इसके बाद जिस नंबर का पिन आप पहले इंटर किए हैं सेम उसी नंबर का पिन दोबारा इंटर कर देंगे। दोबारा वही नंबर का पिन इंटर करने के बाद आपके मोबाइल का सामने का कैमरा ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। इसके बाद अपने फेस को इस सर्कल के बीच में लेकर आएंगे। अपने फेस को सर्कल के बीच में लाने के बाद नीचे ये बटन जब ग्रीन हो जाएगा इसके बाद इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद नीचे फिनिश पे क्लिक कर देंगे। फिनिश पे क्लिक करने के बाद आप नफात एप्लीकेशन को क्लोज कर देंगे। इसके बाद आप प्ले स्टोर या गैलरी या स्टोर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सर्च में आप लिखेंगे Alinma Pay. लिखने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप इस Alinma Pay ई वॉलेट को इसी तरह डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नीचे अलाउ पे क्लिक कर देंगे। ओपन करने के बाद ऊपर यहाँ पर ई एन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद फिर नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे फिर स्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद मोबाइल नंबर में आप अपना एक मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर आपको वही इंटर करना है जो आपके इकामे पर रजिस्टर होगा। इसके बाद आईडी इकामा नंबर में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप यहाँ पर इंटर कर देंगे इसी तरह। अब आपको अपने Alinma Pay account का एक पासकोड बनाना होगा, फोर डिजिट का, यानी चार हिस्सों का, यानी चार अंक का। आप अपने Alinma Pay account का जिस नंबर का भी पासकोड बनाना चाहते हैं उस नंबर को आप इंटर कर देंगे, फोर डिजिट का, यानी चार हिस्सों का, यानी चार अंक का। अपना फोर डिजिट का पासकोड इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पर वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर देंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक नंबर मिल जाएगा। यहाँ पर जो भी नंबर आपके मोबाइल में शो होगा उस नंबर को आपको याद करके रखना है। यही नंबर अभी आगे काम आएगा। इसके बाद नीचे गो टू नफात ऐप के ऊपर क्लिक कर देंगे। गो टू नफात ऐप पे क्लिक करने के बाद अगर आपके मोबाइल में पिन लॉक लगा है तो अपने पिन लॉक को इंटर कर देंगे। अगर आपके मोबाइल में पैटर्न लॉक लगा तो अपने पैटर्न लॉक को इंटर कर देंगे। अगर आपके मोबाइल में फिंगर लॉक लगा है तो आप अपने फिंगर को फिंगरप्रिंट की जगह पर प्रेस करेंगे। इसके बाद नीचे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन नंबर मिल जाएगा। इसके बाद आपको शुरू में यानी वैलिडेट के ऊपर क्लिक करने के बाद जो नंबर आपको मिला था सेम उसी नंबर के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे मुझे उनतालीस नंबर मिला था तो मैं यहाँ पर उनतालीस नंबर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद शुरू में अपने नफात का जिस नंबर का पिन आप बनाए थे उसी पिन को आप यहाँ पर इंटर कर देंगे। अपने नफात का पिन इंटर करने के बाद आपके मोबाइल का सामने का कैमरा ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। इसके बाद अपने फेस को इस सर्कल के बीच में लेकर आएंगे। इसी तरह अपने फेस को इस सर्कल के बीच में लाने के बाद नीचे ये बटन जब ग्रीन हो जाएगी इसके बाद इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे इसी तरह। इसके बाद आप नफात एप्लीकेशन को क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप इसी तरह अलिनमा ऐप के पेज पर वापस आएंगे।
Alinma pay में अकाउंट तो ओपन हो गया। इसके बाद आपको अपने Alinma Pay account का केवाईसी करना होगा। केवाईसी करने के लिए आप यहाँ पर अपडेट के ऊपर क्लिक कर देंगे। अपडेट पर क्लिक करने के बाद नीचे अपडेट के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद ऑक्यूपेशन में आप जो भी काम करते हैं उस काम के नाम को यहाँ से चूज़ कर लेंगे। इसके बाद एम्प्लॉयर नेम में अगर आप कंपनी में काम करते हैं तो अपने कंपनी का नाम इंटर कर देंगे। अगर आप मुसस्से में काम करते हैं तो अपने मुसस्से का नाम इंटर कर देंगे। अगर आप अपने कपिल के साथ में काम करते हैं तो अपने कपिल का नाम इंटर कर देंगे। जैसे अगर आपको अपने कपिल का नाम नहीं पता है तो आपके इकामे पर सबसे नीचे ओनर का नाम लिखा रहता है, यानी कपिल का नाम लिखा रहता है। इसके बाद इनकम सोर्स में पेरोल है। इसके बाद मंथली इनकम में आप यहाँ से जीरो से चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे रियाल, अगर आपकी इससे ज़्यादा सैलरी है तो आप इससे ज़्यादा चूज़ कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब आपको यहाँ पर अपने नेशनल एड्रेस की सारी डिटेल्स आपको फिल करनी होगी, जैसे city name, district name, state name, postal code है, एडिशनल नंबर, यूनिट नंबर है। अगर आपको अपने नेशनल एड्रेस की ये सारी चीज़ें नहीं पता है तो कैसे पता करें? आप अपने मोबाइल फ़ोन में एस पी एल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर से या आप गैलरी से या स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली एस पी एल एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नीचे बाएं तरफ अलकायमा के ऊपर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर है। इसके बाद ई एन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद ऊपर लॉगिन रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद इंग्लिश के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद नेशनल सिंगल साइन ऑन के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर थ्री लाइन पे क्लिक करके आप यहाँ से इंग्लिश कर लेंगे इसी तरह। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यूज़र नेम एंड पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यूज़र नेम नेशनल आईडी में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद पासवर्ड में आप अपने ऑफशोर अकाउंट का पासवर्ड इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके ऑफशोर अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप यहां पर इंटर कर देंगे। इसी तरह कोड इंटर करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहां पर थोड़ा सा वेट कर लेंगे। थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर व्यू ऑल के ऊपर क्लिक कर देंगे। व्यू ऑल पे क्लिक करने के बाद आपके नेशनल एड्रेस की सारी डिटेल्स यहाँ पर शो होगी, आप देख सकते हैं। आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट मार लेंगे। इसके बाद अपने नेशनल एड्रेस को देखकर आप यहाँ पर सारी चीज़ फिल कर देंगे, जैसे सिटी में सिटी नेम है, स्टेट नेम में स्टेट नेम है, पोस्टल कोड में पोस्टल कोड है।
और यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, एडिशनल नंबर में आपके नेशनल एड्रेस में जो सेकेंडरी नंबर होगा आप उस नंबर को इंटर कर देंगे। इसके बाद यूनिट नंबर में अगर आपके नेशनल एड्रेस में यूनिट नंबर शो नहीं हो रहा है, आप कोई भी चार नंबर इंटर कर देंगे, नो प्रॉब्लम। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं thank you, अब आप Alinma Pay की सारी सर्विस यूज कर सकते हैं। इसके बाद नीचे क्लोज पे क्लिक कर देंगे। Alinma Pay में अकाउंट तो ओपन हो गया। इसके बाद आप Alinma Pay एप्लीकेशन में लॉग आउट होने के बाद लॉगिन कैसे करेंगे? आप सिंपली Alinma Pay एप्लीकेशन को क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप Alinma Pay एप्लीकेशन को दोबारा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद Alinma Pay में अपना अकाउंट बनाते वक्त अपने Alinma Pay account का जो पासकोड आप बनाए थे उसी पासकोड को आप इंटर कर देंगे। अपना पासकोड इंटर करने के बाद Alinma Pay एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएगा। आप देख सकते हैं लॉगिन हो गया। इसी तरह आप आसानी से लॉगिन भी कर सकते हैं Alinma Pay एप्लीकेशन में। और अगर आप Alinma Pay के अपने अकाउंट में पैसा ऐड करना चाहते हैं तो कैसे ऐड करें, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। इसी तरह आप आसानी से Alinma Pay में अपना अकाउंट बना सकते हैं।